भ्रमजाल। एक समय की बात है, एक संत प्रातःकाल भ्रमण हेतु समुद्र तट पर पहुंचे। वहां पर उन्होंने एक पुरुष को देखा जो एक स्त्री की गोद में सर रखकर सोया हुआ था। उस पुरुष के पास में शराब की खाली बोतल भी पड़ी हुई थी। व्यक्ति बहुत दुखी था। संत ने विचार किया कि यह मनुष्य कितना तामसिक और विलासी है जो प्रातःकाल शराब का सेवन करके स्त्री की गोद में सर रखकर प्रेमा लाभ कर रहा है। थोड़ी देर के बाद समुद्र से बचाओ बचाओ की आवाज आई। संत व्यक्ति ने देखा कि एक मनुष्य समुद्र में डूब रहा है, मगर स्वयं तैरना नहीं आने के कारण संत व्यक्ति देखते रहने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। स्त्री की गोद में सर रखकर सोया हुआ व्यक्ति उठा और डूबने वाले को बचाने हेतु पानी में कूद गया। थोड़ी देर में उसने डूबने वाले को बचा लिया और किनारे ले आया। संत व्यक्ति विचार में पड़ गए कि इस व्यक्ति को बुरा कहें या भला। वह उसके पास गए और बोले, भाई तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? उस व्यक्ति ने उत्तर दिया, मैं एक मछुआरा हूँ, मछली पकड़ने का काम करता हूँ। आज कई दिनों के बाद समुद्र से मछली पकड़कर प्रातः जल्दी लौट आया हूँ। मेरी माँ मुझे लेने के लिए आई थी और साथ में घर से कोई दूसरा बर्तन नहीं होने के कारण इस मदिरा की बोतल में पानी लेकर आई। कई दिनों की यात्रा से मैं थका हुआ था और इस भोर के सुहाने वातावरण में यह पानी पीकर थकान कम करने माँ की गोद में सिर रखकर ऐसे ही सो गया। संत व्यक्ति की आंखों में आंसू आ गए कि मैं कितना पातक व्यक्ति हूँ, जो देखा उसके बारे में मैंने गलत विचार किया, वास्तव जबकि वास्तविकता अलग थी। कोई भी बात जो हम देखते हैं हमेशा जैसी दिखती है वैसी नहीं होती है, उसका एक दूसरा पहलू भी हो सकता है। किसी के प्रति कोई निर्णय लेने से पहले सौ बार सोचें और तब फैसला करें। अगर आपको बात अच्छी लगे तो उनका अनुकरण करें। अपनी और औरों की ज़िंदगी को, को खुशहाल बनाइए। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जो हर चीज़ जो आंख से देखते हैं वह सही नहीं होता। किसी को भी कभी भी बेवजह जज न करें। कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताएंगे। अगर अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों को शेयर करने में कंजूसी नहीं करिएगा और साथ ही अपने चैनल कथा काव्य दर्पण को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे दूसरी ज्ञानवर्धक कहानी लेकर। तब तक खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत। भारत।